Welcome to GlamWorldTalks और आज के एपिसोड के डिकोडिंग में आपका स्वागत है। आज के एपिसोड जो कि नॉमिनेशन स्पेशल्स था, उसमें नॉमिनेशन के बारे में जो भी हुआ, कौन-कौन लोग नॉमिनेट हुए, ये हमने ऑलरेडी कल के वीडियो में ही बता दिया था। हमने अपने Twitter पर भी अपडेट कर दिया था। आप हमारे Twitter को भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि कई सारी चीज़ें हम Twitter पे बहुत पहले डाल देते हैं जो कि यूट्यूब पर वीडियो में आने में टाइम लग जाता है। आज का एपिसोड नॉमिनेशंस भी काफ़ी बोरिंग थे और बाकी एपिसोड भी मोर और लेस काफ़ी बोरिंग ही था, उसमें बहुत ज़्यादा कुछ कंटेंट था नहीं। फिर भी जो भी आज के एपिसोड में दो चार चीज़ें थी जो कि बहुत अच्छे से हमें समझने की ज़रूरत है। हमें समझने की ज़रूरत है कि अंकिता और विक्की क्या गेम खेल रहे हैं, MannaraChopra जो है वो क्या कर रही है, ये सारी कुछ चीज़ें हैं जिसको आज के एपिसोड से हमें समझने की ज़रूरत है। तो आइए हम एक एक करके आज के टॉपिक्स पे बात कर लेते हैं। आज सबसे पहले कल वाली जो फाइट थी विक्की और अभिषेक की, कल की फाइट जो है वो आज सुबह भी किचन में वो कंटिन्यू हुई और दोनों एक दूसरे को काफ़ी कुछ बोलते हैं। अभिषेक जो है उसको आप कितना भी समझा लें वो समझने वाला है नहीं। अभी भी वो बॉडी पर चार्ज करके जाता है, सामने वाले के पर्सनल स्पेस में घुस जाता है और मुंह के एकदम करीब आके बॉडी एकदम टच करके वो फाइट करने की कोशिश करता है। तो munawar ने कल रात की जो फाइट थी उस पर भी उसने बोला कि तू इतना आगे चार्ज करके मत जा करीब। और आज सुबह जो है, आज सुबह munawar ने khanzadi को कॉल आउट किया था। जब khanzadi बोलती है कि कल रात का फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है, तो munawar ने अभिषेक को ये दिखाने की कोशिश किया कि देख khanzadi भी तेरे अगेंस्ट है जिसके साथ तू गुस्सा रहता है। तो पर वहाँ पे अभिषेक जो है उसको लगता है कि munawar मेरे अगेंस्ट कुछ बोल रहा है। उस बात को लेकर वो munawar पे एटीट्यूड दिखाता है, thank you munawar ऐसे करके। झगड़े के बीच में ही vicky jain munawar को बताता है कि अभिषेक ने तेरे को ये कहा था कि ये फुद्दू है। ये एक्चुअली फर्स्ट सेकेंड वीक की बात है, उस समय munawar और अभिषेक की लड़ाई हुई थी। तो munawar ने उसको है ना ज़्यादा भाव नहीं दिया था और उसको जवाब नहीं दिया था उस समय। तो अभिषेक ने जाके विक्की को, नील को, तीन चार लोगों को बोला कि अरे मैं उस पर तो उसको इतना बोला, उसने पलट के कुछ जवाब ही नहीं दिया। मैं तो सोचता था ये स्ट्रांग है पर बड़ा ये तो फुद्दू टाइप का आदमी है कि मैंने इसको इतना सुनाया उसने जवाब ही नहीं दिया मुझे कुछ। ये वाली बात को विक्की ने रिमाइंड कराया तो फिर munawar ने जवाब दिया कि हाँ ये बात मुझे पता है, मेरे कान तक आ गई थी उसी समय, लेकिन ये सेकेंड वीक की बात है ना। तो अभिषेक वहाँ से उसको जवाब देता है तुझे जो वीक का समझना है समझ, उल्टा जवाब देता है munawar को उस समय। तो इसी बात पर munawar को भी थोड़ा चिढ़ मचती है। फिर उसके बाद जब अभिषेक munawar को बोलता है thank you sarcastically, तो munawar भी जवाब देता है you are not welcome. उसके बाद जब ये पूरा झगड़ा विकी और अभिषेक वाला ख़त्म होता है तो फिर आपने फुटेज देखा होगा कि mannara और जोकर बैठ के बात कर रहे हैं। अब जो मेकर्स का यहाँ पे गेम आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। मेकर्स की फेवरेट है AnkitaLokhande, और AnkitaLokhande का इमेज बचाने के लिए मेकर्स अंकिता का डर्टी गेम नहीं दिखा रहे। होता यह है कि अंकिता पहले अनुराग के पास जाती है, उसका ब्रेन वॉश करती है कि mannara तेरी अच्छी दोस्त है, तेरे तुम लोगों का बॉन्ड एक अलग है, पूरे शो में नज़र आता है कि तुम दो एक नो एक बहुत स्पेशल बॉन्ड शेयर करते हो, तुम्हें उससे जाके एक बार और बात करना चाहिए बैठ के। उसके बाद अंकिता जाती है Munara के पास। Munara को भी ये सेम बात बोलती है कि जोकर तुम्हारा बहुत अच्छा दोस्त है, उसके साथ जो तुम्हारी बॉन्डिंग स्पेशल है वो तुम्हारे लिए बहुत फील करता है, तुम्हें उससे जाके बात करना चाहिए। ये वीडियो जो है हमने अपने Twitter पे भी डाला, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं, अंकिता ने जाके ऐसा बोला था। उसके बाद अंकिता munawar के पास जाती है और munawar को बोलती है कि अगर Munara तेरे ऐसे नहीं सुन के लेती या तेरे वो डबल गेम खेल रही है तो तू उसको छोड़ दे। तो Munara को munawar से सेपरेट करके और जोकर के साथ ज्वाइन करने का जो गेम है विकी और अंकिता दोनों का, वो बहुत ही डर्टी है, जो कि कल के अगर आपने लाइव फीड देखा होता तो आपको क्लियरली एक्सपोज होकर समझ में आ जाता कि ये काम AnkitaLokhande कर रही है। उसके बाद जब जोकर और Munara बात कर रहे होते तो munawar सुनने की कोशिश करता है, क्योंकि munawar को जो फीडबैक आया बाहर से, munawar को ये जानना ज़रूरी है कि क्या Munara अभी भी डबल गेम खेल रही है या स्ट्रेट फॉरवर्ड जोकर को ये बोल रही है कि तेरी मेरी दोस्ती नहीं रहेगी। तो munawar वहाँ सुनने की कोशिश करता है तो अंकिता आ जाती है उसके पास उसको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए कि munawar को पता न चले क्या बात हो रहा है। तो AnkitaLokhande जो है बहुत ही गंदा गेम खेल रही हैं और ये गेम में vicky jain भी शामिल है। vicky jain भी anurag को जाके यही कहा था कि तू जा Munara से बात कर, और munawar के पास कल आपने देखा होगा उसको बोला होगा कि तू बाहर जैसे रहता है अंदर तुझे वैसे रहने की ज़रूरत है नहीं, बाहर तू रियल रहता है अंदर थोड़ा फेक बन जा, लोगों से कट जा। एक्चुअल में Munara munawar का साथ छोड़ दे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन गेम हम विकी और अंकिता का एक्सपोज करना चाहते हैं क्योंकि ये दोनों हस्बैंड वाइफ अपना बटोरा 11 नंबर गेम अभी भी खेल रहे हैं। विकी के अंडर में अभी जोकर है और जोकर के साथ Munara आ जाए तो ये एक नंबर इनके साइड में आ जाएगा। ये गेम ये हस्बैंड वाइफ खेल रहे हैं, इस बात को हम सिर्फ पॉइंट आउट करना चाहते हैं। बाकी Munara munawar के साथ रहे ना रहे उससे munawar को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो हम बस इतना क्लियर करना चाहते हैं कि मेकर्स जो हैं अंकिता के डर्टी गेम्स को हाइड कर रहा है और उसके बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमें सामने दिखाना चाहिए, वो नहीं दिखाता। अंकिता अभी भी इनफैक्ट कल भी वो ईशा के साथ बैठ के munawar के बारे में बिचिंग कर रही थी कि munawar जो है उसका कोई ओपिनियन नहीं है, वो गेम में कुछ कर नहीं रहा है, उसका चेहरा लटका रहता है सारा दिन, ऐसे करके निगेटिव बुराई काफ़ी वो munawar की कर रही थी, जो कि ये सारी चीज़ें मेकर्स जो है हमें एपिसोड में नहीं दिखाते हैं। इसके बाद आपने देखा कि munawar कैसे अपनी लाइफ की पर्सनल चीज़ें थोड़ी डिस्कस कर रहा होता है कि जब ऐश्वर्या पूछ रही होती है, अब यहाँ पे भी फिर मेकर्स ऐसे दिखाते हैं एज if कि munawar जो है वो खुद से अपनी बातें कर रहा है, खुद से वो कोई सिंपैथी लेने के लिए या किसी चीज़ के लिए वो अपने जो है पास्ट की बातें और अपनी चाइल्डहुड स्ट्रगल्स की बातें कर रहा है, जबकि होता ही है कि सामने से क्वेश्चन आता है तो वो बस जवाब देता है। पिछली बार भी उसकी माँ के बारे में ऐश्वर्या और रिंकू जी ने बैठी थी तो उन्होंने पूछा था, फिर से वो मुद्दा ऐश्वर्या निकालती है कि तेरा अब उसके बच्चे के बारे में, उसकी एक्स वाइफ के बारे में, तो वहाँ पे munawar जो है वो बताता है कि अपना कैसे वो जब चौदह साल का होने वाला था, तेरह साल की उम्र में ही उसकी माँ का डेथ हो गया था। फिर उसके बाद वो बॉम्बे आ गया था। फिर उसके बाद किसी ने उसकी तुरंत शादी करवा दी थी उसकी कम ही एज में शादी होने के बाद। फिर उसका जब बच्चा हुआ, फिर उसके एक साल के अंदर में वो रिश्ता जो है नहीं चला और उसके बाद जो है उसकी एक्स वाइफ थी वो जाके दूसरी शादी भी उसने कर ली। तो ये सारी चीज़ें munawar ने बताया और उसके बाद भी munawar की अच्छाई देखिए कि जब सामने में वो लड़की नहीं है जो कि खुद को डिफेंड कर सके, तो munawar ने उस पर ज़्यादा कुछ बोलने से मना कर दिया कि उस लड़की की गलती थी या नहीं थी, उसको इनफैक्ट munawar ने डिफेंड ही किया। AnkitaLokhande की नहीं कि आज जब सुशांत सिंह राजपूत अपने आप को डिफेंड करने के लिए या अपना पक्ष रखने के लिए नहीं है, तब भी उसके नाम पर हर एपिसोड में फुटेज लेना और सिंपैथी लेना कि मुझे तो पता ही नहीं उसने मुझे क्यों छोड़ दिया, कुछ हुआ नहीं, अचानक से उसने मेरे को कट ऑफ कर दिया और मुझे छोड़ दिया। तो सुशांत सिंह राजपूत पे इनडायरेक्टली ब्लेम करके अपने आप का चेहरा चमकाने के लिए और सिंपैथी वोट लेने के लिए ये AnkitaLokhande जो करती है, munawar faruqui ऐसा कुछ भी नहीं करता है। इनफैक्ट जब ऐश्वर्या कह रही थी कि कैसी माँ है, ऐसे कैसे बच्चे को छोड़ के चली गई, दूसरी शादी कर ली, तब भी munawar ने डिफेंड करते हुए ये बोला कि कोई इंसान को मूव ऑन करने के लिए क्या स्टेप लेने पड़ते हैं उस पर हम किसी को जज नहीं कर सकते हैं, उसका सिचुएशन हम नहीं समझ सकते हैं किसी और का। तो munawar ने अपनी एक्स वाइफ को भी डिफेंड किया कि हम उसको, मैं कभी ब्लेम नहीं कर रहा कि उसकी गलती है या क्या है और उसको क्या डिसीजन लेना पड़ा मूव ऑन करने के लिए, वो वही जान सकती है। तो चूंकि इस शो पे वो खुद का पक्ष रखने के लिए नहीं है, तो munawar ने ज़्यादा बात करने से ही मना कर दिया और बोल दिया कि मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहता। ये दिखाता है कि munawar faruqui का कितना अच्छा दिल है। और वहीं दूसरी तरफ हमारी AnkitaLokhande जी हैं जो कि हर एक एपिसोड के बाद सुशांत सिंह राजपूत का जिक्र कर लेती हैं और वो अपनी तरफ से बात निकाल के, सामने से कोई पूछता भी नहीं है, वो अपनी तरफ से ये बात निकाल के सिंपैथी लेने की कोशिश करती हैं। इसके बाद फिर नॉमिनेशंस की प्रक्रिया स्टार्ट होती है। नॉमिनेशंस में हमने आपको ऑलरेडी सारा कुछ बता दिया था। सबसे ज़्यादा अभिषेक को सात वोट मिलते हैं, उसके बाद विकी को पाँच वोट और khanzadi को चार वोट मिलते हैं। फिर नील ऑलरेडी नॉमिनेटेड था तो ये चारों लोग नॉमिनेट हो जाते हैं। इनके नॉमिनेशंस के बाद इस वीक में ये भी तय है कि कोई ना कोई तो जाएगा, इस बार नॉमिनेशंस कैंसिल नहीं होने वाले हैं। तो ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि आखिर khanzadi, ये चारों में से कोई भी जा सकता है। इस बार का नॉमिनेशन बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर AnkitaLokhande के सारे फ़ैन जो हैं वो विकी को वोट दे देंगे तो विकी सेव हो जाएगा। khanzadi के ऑलरेडी अच्छे खासे वोट बैंक हैं। नील और ऐश्वर्या दोनों कंबाइंड, ऐश्वर्या के काफ़ी अच्छे खासे फैंस हैं, नील के भी हैं, दोनों के कंबाइंड फैंस अगर नील को वोट करेंगे तो नील को भी अच्छे वोट आएंगे। अब अभिषेक कुमार के भी कुछ लोग हैं, हालांकि उसका जो है दिमाग से पैदल आदमी लगता है, बहुत ही नकली कंटेस्टेंट हमें लगता है, पर फिर भी हर एक बुरे से बुरे इंसान के फ़ैन होते हैं आजकल। तो अभिषेक के कितने भी निगेटिव शो होने के बाद, कितना भी निगेटिव करने के बाद, गलत करने के बाद इस शो में उसके भी काफ़ी ठीक ठाक अब फ़ैन हैं। तो इस बार का काफ़ी इंटरेस्टिंग एलिमिनेशन है, ये देखना होगा कि चार में से किसको सबसे कम वोट आते हैं। 90% चांस है कि इस बार एलिमिनेशन होगा, और अगर नहीं भी होगा तो शायद बॉटम टू तो बताएंगे कि बॉटम टू में कौन आया, वो सुनना और जानना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। नॉमिनेशंस ख़त्म होने के बाद फिर शो में कुछ छोटे मोटे ऐसे लाइट मोमेंट्स दिखाए, कुछ मस्ती मजाक दिखाया गया आपका अरुण भाई और अपना औरा के बीच में, और फिर munawar, चिंटू, इन लोगों के बीच की थोड़ी बहुत मस्ती मजाक भी शो में दिखाया गया। और कुछ आज के एपिसोड में था नहीं। कल का एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज घर में the Munawar Faruqui comedy show हुआ है। ये शो ऐसे होता है कि बिग बॉस एक लग्जरी राशन टास्क लाते हैं। इस राशन टास्क में बिग बॉस हर एक हाउसमेट को 5000 बीबी करेंसी देते हैं और munawar faruqui को कन्फेशन रूम में बुलाकर कहते हैं कि आपको एक Munawar Faruqui comedy show host करना है, उसमें आप स्टैंड अप करेंगे और आपको अपने शो की टिकट्स बेचने हैं एज मच एज पॉसिबल, और जितने भी आप टिकट बेच के पैसे कमाएंगे उससे आप लग्जरी राशन खुद के पर्सनल यूज़ के लिए आप खरीद सकते हैं। बाकी घर वालों को ये चूज़ करना है कि वो सारा पैसा अपना लग्जरी राशन में खर्च करेंगे या munawar का शो देखने जाएंगे। तो ऐश्वर्या, जोकर और हमारा जो औरा है, ये तीन लोगों को छोड़ के बाकी सारे के सारे munawar का शो देखने के लिए टिकट लेते हैं munawar से, और वो लोग शो देखते हैं और फिर बहुत जम के एंजॉय करते हैं। बाहर निकल के अंदर भी सबको बहुत तारीफ़ करते हैं munawar की। ये सारी वीडियो फुटेज जो है हमारे Twitter पे अवेलेबल है, आप जाके वहाँ देख सकते हैं कि लोगों के कैसे और क्या-क्या रिएक्शंस थे। तो कल का एपिसोड बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। अब ये एक घंटे से ज़्यादा munawar ने स्टैंड अप कॉमेडी किया है घर के अंदर, उसमें से कितनी देर बिग बॉस दिखाते हैं हमें वो देखने वाली बात होगी। अगर नहीं भी दिखाते हैं तो हमारा तो रिक्वेस्ट ये होगा जियो सिनेमा ऐप से या कलर्स टीवी बिग बॉस से कि वो पूरा एटलीस्ट जो स्टैंड अप वाला सेगमेंट है उसको जियो सिनेमा ऐप पे एज it is आप एक डेढ़ घंटे का अपलोड कर दें ताकि सब कोई देख पाए उस चीज़ को। बिग बॉस को भी ये पता है कि एक्चुअल में शो तो munawar ही चला रहा है, इसलिए munawar faruqui का पूरा का पूरा यूज़ करते हुए अलग से कभी उसका मुशायरा करवाते हैं, कभी इस बार स्टैंड अप करवाए हैं। तो एनीवे जितना munawar दिखेगा, जितना उसको मौका मिलेगा अपने टैलेंट को दिखाने के लिए, उतना सबके लिए अच्छा है, शो के लिए भी अच्छा है, हमारे लिए भी अच्छा है, सारे munawar फैंस के लिए भी अच्छा है और ख़ुद munawar के लिए भी अच्छा है। तो आज के वीडियो को अब यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको हमारा रिव्यू अच्छा लगता है, हमारे कंटेंट अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कल फिर कल के एपिसोड के डिकोडिंग में। तब तक के लिए thank you.